हलो फ्रेंड्स मैं धर्मेंद्र अपने यूटूब चैनल अमेजिंग पार्ट साला में आप लोगों का पुन्य स्वागत करता हूं दोस्तों आज के वीडियो लेक्चर में मैं आप लोगों के लिए भारती अर्थ विवस्ता से संबंदीत एक हजार से भी अधिक वर्ल नाइनर जी के क्यूशन को लेकर आया हूं दोस्तों इससे पहले हम लोगों ने भारती राजविवस्ता भारत एवम बिश्वका भुगोल के सांसनात दोस्तों भारत के आधुनिक इतिहास और उसके मध्ध कालिन और प्राचिन इतिहास से दोस्तों बिना समय गमाएं आज की वीडियो को स्टार्ट करते दोस्तों आज का पहला प्रश्न आप लोगों के लिए योजना में कोर्ष सेक्टर का क्या तात्पर है तो दोस्तों योजना में कोर्ष सेक्टर का तात्पर है चैनित आधार भूत उद्योग से होता है नेक् योगदान है इंडिया इज फार सेल नामक पुस्तक किस ने लिखी है तो दोस्तों इंडिया इज फार सेल नामक पुस्तक को चित्रा सुब्रमडेम ने लिखा है दच्छेस अरथात सार्ग की अस्थापना कब हुई थी स्वामि नाथन समीति किस छेतर से सम्बंदी थे तो स्वामि नाथन समीति का समबंध जनसंख्या नीति से है भारती औध्योगीक पुनर निर्मार बैंक अरथात IRBI की स्थापना कब हुई थी तो दोस्तों भारती और द्योगीक पुनर निर्मार बैंक की अस्थापना 20 मार्ज 1985 को हुई थी अगला प्रशने दोस्तों भारत में सरवाधिक कम आयवाला राज कौन सा है तो दोस्तों भारत में सरवाधिक कम आयवाला राज बिहार है प्रथम पंचवर्सी योजना में किस छेत्र को सर्वच प्रात्मिक्ता दी गई थी तो दोस्तों प्रथम पंचवर्सी योजना में क्रिसी एम सिचाई छेत्र को सर्वाधिक प्रात्मिक्ता दी गई थी भारत का सबसे पहला बैंक कौन सा था तो दोस्तों भारत का सबसे पहला बैंक बैंक आफ हिंदुस्तान था next question की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों Tata Iron and Steel Company अर्था Tisco की अस्थापना कब होई थी तो दोस्तों Tata Iron and Steel Company की अस्थापना सन 1907 में होई थी भारत में सरवाधिक गन्ना किस राज्य में उत्पन किया जाता है तो दोस्तों भारत में सरवाधिक गन्ना उत्तर प्रदेश में उत्पन किया जाता है अगला प्रश्न मित्रों श्वण जयनती सहरी रोजगार योजना कब से लाकू गी गई तो दोस्तों स्वण जयनती सहरी रोजगार योजना 17 सितंबर 1997 से सुरू की गई थी नेक्स्ट क्यूशन है दोस्तों नंजुन दप्पा समिती का संबंध किस भी सैसे था तो दोस्तों नंजुन दप्पा समिती का संबंध रेल भाड़ा भी सैसे संबंधी था आगे बढ़ते हैं दोस्तों ACI विकास बैंक का मुख्याल है कहां इस्थित है तो दोस्तों, ACI विकास बैंक का मुख्याल है, Philippines की राजदानी, Manila में इस्थित है Next question की तरफ बढ़ते हैं, भारत का सबसे बड़ा द्युपक्षी दान दाता अर्थात bilateral donor कौन सा देश है तो दोस्तों भारत का सबसे बड़ा दुपिक्षी दान दाता जापान है नेक्स्ट क्यूशन है WWF का क्या अर्थ है तो दोस्तों WWF का अर्थ World Wide Fund for Nature होता है नेक्स्ट क्यूशन की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों नाबाड जो ग्रामिड विकास के लिए रिड़ देता है ये क्या है तो दोस्तों नाबाड जो ग्रामिड विकास के लिए रिड़ देता है वह दोस्तों एक बैंक है किस समिती ने क्रिसी जोतों अर्थात एग्रिकल्चरल होल्डिंग्स पर कर लगाने की संसुती की थी तो दोस्तों राज समिती ने क्रिसी जोतों पर कर लगाने की संसुती दी थी next question दोस्तों क्या योजना आयोग साविधिनिक आयोग है तो नहीं दोस्तों योजना आयोग एक साविधानिक आयोग नहीं है और दोस्तों योजना आयोग का नाम बदल के नीती आयोग कर दिया गया है आगे बढ़ते हैं समन्वित ग्रामीड विकास कारिकरम किस वर्ष प्रारम किया गया था तो दोस्तों समन्वित ग्रामीड विकास कारिकरम सन 1978 और 1989 के दोरान किया गया था आर्थिक नियोजन की सूची का विशा है तो दोस्तों आर्थिक नियोजन समवर्ती सूची का विशा है नेक्स्ट क्यूस्टन मित्रों आप लोगों के लिए भारती प्रति भूती एवं बिनमय बोर्ड अर्थात सेवी की अस्थापना कब की गई थी तो दोस्तों भारती प्रतिभूती योँ बीनमय बोर्ड सेबी की अस्थापना दोस्तों 1988 में की गई थी और दोस्तों सेबी का फुल फार्म Stock Exchange Board of India होता है Next question है ग्रेशम का नियम किस से संबंदित है तो दोस्तों ग्रेशम का नियम मुद्रा के प्रचलन से संबंदित है निक्की क्या है तो दोस्तों टोकियो Stock Exchange का सेयर मुल सुच कांक है ठीक है दोस्तों आगे बढ़ते हैं भारती निरयात आयात बैंक की अस्थापना कब की गए थी तो दोस्तों भारती निरयात आयात बैंक की अस्थापना एक जनW बादित किया था उत्पादन की द्रिष्ट से विश्व का सबसे बड़ा चाय उत्पादक देश कौन सा है तो दोस्तों उत्पादन की द्रिष्ट से विश्व का सबसे बड़ा चाय उत्पादक देश भारत है विश्व बयापार संगठन की अस्थापना सन 1995 में हुआ था भा दोस्तों भारत में सेयर बाजारों के लिए मुख नियंतरक का कार्य भारती प्रतिभूती यों बिनुमें बोर्ड अर्थात से भी द्वारा किया जाता है भारत की अर्थविवस्था कैसी है तो दोस्तों भारत की अर्थविवस्था विकास सील है भारत की राष्ट्री आय कि केंदरी सांख की संगठंदवारा अनुमानित की जाती हैं ठेइंद्र राज के बीच बित्ति आयोग होती है आगे बढ़ते हैं दोस्तों मुद्रा के अमुल्यन का क्या अर्थ है तो दोस्तों अन्य मुद्राओं की तुल्णा में देशी मुद्रा के मुल्य में कमी को ही मुद्रा का अमुल्यन कहा जाता है ठीके दोस्तों राश्ट्री ग्रामिड विकास संस्थान कहा है तो दोस्तों प्राश्ट्री ग्रामिड विकास संस्थान हैदराबाद में है बंद अर्थ विवस्था अर्थात क्लोज्ड इकोनॉमी का क्या अर्थ है तो दोस्तों जब आयात निर्यात अनुपस्थित हो जाता है अर्थात आयात निर्यात दोस्तों बंद हो जाता है तो उसे बंद जोगी करण की रणनीती मुख्रूप से दूसरे अर्थाद दिती पंचवर्शी योजना का अंग था। इंडिया इंस्ट्राक्टर रिपोर्ट की समीति द्वारा प्रस्तुत की गई थी। ऐसा कोई भी कर जिसका उल्लेक भारती समिधान में नहीं है लगाने यो मुशिल करने का अधिकार किसको है तो दोस्तों ऐसा कोई भी कर जिसका उल्लेक भारती समिधान में नहीं है तो दोस्तों उसे लगाने यो मुशिल करने का अधिकार के अंदसरकार को होता है प्लास्टि लग उद्योग छेत्रों से है कस्तूरबा गांधी सिच्छा योजना किस से संबंधित है तो दोस्तों कस्तूरबा गांधी सिच्छा योजना बालिका सिच्छा से संबंधित है आरेन मलहुत्रा समीती ने किस छेतर से सम्बंधित सुधारों के लिए रिपोर्ट प्रस्तुत की थी तो दोस्तों आरेन मलहुत्रा समीती ने बीमा छेतर से सम्बंधित सुधारों के लिए अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत की थी अगले प्राश्ट की तरफ बढ़ते हैं भारत की राष्ट्री आयोक का गठन कब किया तो दोस्तों भारत की राष्ट्री आयोक का गठन सन 1950 में किया गया था दोस्तों योजना आयोक का नाम वरतमान में बदल कर नीती आयोक कर दिया गया जैसा कि आप लोग अच्छी तरह से जानते हैं राश्ट्री आय की बृद्धी दर किसी योजना में नियुनतम रिकार्ड की गई थी दूद के उत्पादन में भारत का बिश्व में कौन सा स्थान है तो दोस्तों दूद के उत्पादन में भारत का बिश्व में प्रथम अस्थान है बिस बैंक का मुख्याले कहां इस्तित है तो दोस्तों बिस बैंक या वर्ल्ड बैंक का मुख्याले वासिंगटन डी सी में इस्तित है और दोस्तों यह अस्थान संयुक्तराज अमेरिका में पड़ता है ठीक है आगे बढ़ते हैं दोस्तों ओपेक अर्थात भारत में गरीबी हटाओ का नारा किस पंच वर्सी योजना के अंतरगत दिया गया था तो दोस्तों भारत में गरीबी हटाओ का नारा पांच वी पंच वर्सी योजना के अंतरगत दिया गया था अंतर राश्टी ब्यापार का प्रमुख प्रहरी किसे माना जाता है तो दोस् WTO का full farm world trade organization होता है भारत के प्राचिंतम केंद्री स्रमिक संगठन AITUC को किस अन्य स्रमिक संगठन में बिले की योजना है तो दोस्तों भारत के प्राचिंतम केंद्री स्रमिक संगठन AITUC को हिंदू मजदूर सभा में बिले करने की योजना है The Indian Institute of Advanced Study भारत के किस सहर में स्थित है तो दोस्तों The Indian Institute of Advanced Study भारत के सिमला सहर में स्थित है और सिमला दोस्तों हिमाचल प्रदेश की राजधानी है आगे बढ़ते हैं दोस्तों अंतर राष्ट्री स्रम संगठन अर्थात ILO का मुख्याले कहां है तो दोस्तों अंतर राष्ट्री स्रम संगठन का मुख्याले जनेवा में स्थित है यूरोपी आर्थिक संगधाय का मुख्याले कहां स्थित है दोस्तों यूरोपी आर्थिक समधाय का मुख्याला है बेल्जीम की राजधानी ब्रसल्स में इस्थित है मोटर कारों के उत्पादन के लिए प्रशिद हिंदुस्तान मोटर्स लिमिटेड पर किस अधियोगिक घराने का अधिपत्य है मोटर कारों के उत्पादन के लिए प्रशिद हिंदुस्तान मोटर्स लिमिटेड पर बीड़ला घराने का अधिपत्य है आगे बढ़ते हैं दोस्तों हरा सोना किसे कहा जाता है तो दोस्तों चाय को हरा सोना कहा जाता है कमपनी द्वारा लाभांस की घोषड़ा किस पर की जाती है तो दोस्तों कमपनी द्वारा लाभांस की घोषड़ा अभिदत पूजी पर की जाती है 24 बैंकों काराश्ट्री करण 19 जुलाए 1969 को किया था नेक्स्ट क्यूस्टन है आप लोगों के लिए भारत के किस राज में और शत वार्षिक आय निवनतम आकी गई है तो दोस्तों भारत के बिहार राज में और शत वार्षिक आय निवनतम अर्था सबसे कम आकी गई है बित आयोक का प्रमुखकार क्या है तो दोस्तों केंदरी करो में राज्यों के भाग तथा केंदर द्वारा राज्यों के लिए दी जाने वाली बित्ती सहायता के सिध्धांत निर्धारित करने का प्रमुखकार बित आयोक का है क्या भारती रिजर्व बैंग एक रुपए के नोट को छापता है तो दोस्तों इसका जवाब है नहीं अर्थाद भारती रिजर्व बैंग एक रुपए के नोट को नहीं छापता है आगे बढ़ते हैं दोस्तों बोकारो इस्पात सयंद्र किस देश के सहयोग से अस्थापित किया गया था दोस्तों बोकारो इस्पात सयंद्र सोवियत संग के सहयोग से अस्थापित किया गया था हरित क्रांति से सरवाधिक उत्पादन किस खाद्यान का हुआ दोस्तों हरित क्रांति से सरवाधिक उत्पादन ग्यहूं का हुआ था आगे बढ़ते हैं मित्रों भारत सरकारदवारा नई अध्योगिक नीती अर्थाद निउ इंडेस्ट्रियल पॉलिसी की घोषड़ा कब की गई तो दोस्तों भारत सरकारदवारा नई अध्योगिक नीती की घोषड़ा 24 जुलाई 1991 को किया गया था जानकी रामन समीती का गठन किस उद्देश से किया गया था तो दोस्तों जानकी रामन समीती का गठन बैंकों की प्रतिभूतियों के सौदों की जाच हेतु किया गया था केंदरी राजस बोर्ड का विभाजन करके केंदरी उतपाद सुलक सीमा सुलक बोर्ड यों केंदरी प्रत्यक्ष कर बोर्ड का गठन की सु वर्ष किया गया था तो दोस्तों इसे 1963 में किया गया था आगे बढ़ते हैं दोस्तों अखिल भारती खादी यों ग्राम अध्योग आयोग की अस्थापना कब की गई थी तो दोस्तों अखिल भारती खादी यों ग्राम अध्योग आयोग की अस्थापना 1957 में किया गया था नेक्स्ट क्यूस्टन है, ACI विकास बैंक अर्थाथ Asian Development बैंक, अर्थाथ ADB की अस्थापना किर्शवर्ष की गई थी, तो दोस्तों, ACI विकास बैंक की अस्थापना दिसंबर 1906 छट में किया गया था, अगले प्रेस की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों, जो की है, पूर्ण से भारत का प्रथम बैंक पंजाम नेशनल बैंक था, भारती जीवन बीमा निगम की अस्थापना कब की गई थी, तो दोस्तों, भारती जीवन बीमा निगम अर्थाथ LIC की अस्थापना 1 सितंबर 1906 को किया गया था, ACI विकास बैंक का मुख्याले कहां इस्थित है, तो द मुद्रा इस्थिती ही इस्टैगलेशन है, आगे बढ़ते हैं दोस्तों, दुलहस्ती जल बिद्दुत परियोजना किस राज की बहुत देशी परियोजना है, तो दोस्तों, दुलहस्ती जल बिद्दुत परियोजना जम्मु कस्मिर राज की बहुत देशी परियोजना है, भारत में वी निवेस आयोग अर्थात डिस इन्वेस्टमेंट कमिशन की अस्थापना कब की गई थी तो दोस्तों भारत में वी निवेस आयोग की अस्थापना अगस्थ 1996 में किया गया था नेक्स्ट क्यूश्टन है आप लोगों के लिए निर्धन्ता निवारण को एक उद्देश के रूप में किस पंच वर्षी योजना में आर्थिक आयोजन के उद्देश्यों में सामिल किया गया था तो दोस्तों निर्धन्ता निवारण को एक उद्देश के रूप में आयात निर्यात बैंक की अस्थापना एक जन्वरी 1982 को किया गया था तो प्रदान करने वाला उद्ध्योग कौन सा है तो दोस्तों भारत में सरवाधिक रोजगार प्रदान करने वाला उद्ध्योग सूती वस्त्र उद्ध्योग है नेक्स्ट प्रश्ण की तरब बढ़ते हैं 1934 में लिखी गई पुस्तक Planned Economy for India के लेखक कौन है तो दोस्तों 1934 में लिखी गई पुस्तक Planned Economy for India के लेखक Sir M. B. इस स्वरेया हैं Economic and Social Commission for Asia and Pacific का मुख्याले कहां है तो दोस्तों Economic and Social Commission for Asia and Pacific का मुख्याले Bangkok में है ठीक दोस्तों थाइलेंड की राजधानी है बारत में विदेशी मुद्रा पर नियंतरण किसका है तो दोस्तों do बारत में डिदेशी मुद्रा, पन्ययंतंन्ब रिजर्व बैंक आफ, इंडीया अर्थात यां, अंतरराश्ट्री मुद्रा कोष्ट का मुख्याल यह कहा है, इसती तो दोस्तों अंतराश्ट्री मुद्रा कोश का मुख्याल है वासिंग टेन में इस्थित है भारत में लीड बैंग की योजना कप्रारम की गई थी तो दोस्तों भारत में लीड बैंग की योजना की शुरुआत 1969 में किया गया था next question है विस बैंग की उधार रिंड प्रदान करने वाली खिड की अंतर राष्ट्री बिकात संग अर्थात आईडिये को कहा जाता है पारा दीब बंदरगा से मुख्रूप से किस ऐसका लदान किया जाता है तो दोस्तों पारादीब बंदरगा से मुख्य रूप से लह अयस का लदान किया जाता है भारती रिजोर्ब बैंक अधनियम 1956 द्वारा किस नविन विवस्था को लागू किया गया आगे बढ़ते हैं दोस्तों राश्ट्री आई की वार्षिक ब्रिद्धी दर किस योजना में नियुनितम रिकार्ड की गई थी तो दोस्तों राश्ट्री आई की वार्षिक ब्रिद्धी दर दोस्तों तिरती योजना में अर्था तीसरी पंच वर्षी योजना में नियुनि दासी को किया गया था अगले प्रस्ट की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों राश्ट्री महिला कोस की अस्थापना किस योजना में किया गया था मत्स उत्पादन बृद्धी को किस क्रांती का नाम दिया गया है तो दोस्तों मत्स उत्पादन बृद्धी को नीली क्रांती का नाम दिया गया है पंचवर्सी योजना का अंतिम प्रारूप स्विकार किसके द्वारा किया जाता है तो दोस्तों पंचवर्सी योजनाओं का अंतिम प्रारूप राश्टी विकास परिशत द्वारा स्विकार किया जाता है गुलाबी करांती से किसकी उत्पादन विद्धी का आसे होता है तो दोस्तों गुलाबी करांती से जिंगा मशली का उत्पादन का संबंध होता है आगे बढ़ते हैं दोस्तों भारत का अनन्य आर्थिक छेत्र अर्थात exclusive economic zone भारत के समुद्धर से कितनी दूर तक है तो दोस्तों भारत का अनन्य आर्थिक छेत्र समुद्र में 200 nautical meal तक माना जाता है ठीक है दोस्तों नेक्स्ट की तरफ बढ़ते हैं भारत में नारियल का सरवाधिक उत्पादन करने वाला राज कौन सा है तो दोस्तों भारत में सरवाधिक नारियल का उत्पादन करने वाला राज केरल है राष्ट्री क्रिसियों ग्रामिड विकास बैंक अर्थात नाबाड की अस्थापना कि समिती की सिपारिस के आधार पर की गई थी तो दोस्तों राश्ट्री क्रिसियों ग्रामीड विकास बैंक की अस्थापना सिव रामन समिती के सिपारिस पर की गई थी भारत में एक रुपए के नोट पर किसके हस्ताक्षर होते हैं तो दोस्तों भारत में एक रुपए के नोट पर बित्त मंत्राले के सच्छिव के हस्ताक्षर होते हैं New York Stock Exchange में सुची बद्ध होने वाली पहली भारती कंपणी कौन सी है तो दोस्तों New York Stock Exchange में सुची बद्ध होने वाली पहली भारती कंपणी आई सी आई सी आई है नेक्ट कुश्चन है मित्रों आप लोगों के लिए बंद अर्थ विवस्था से क्यातात पर है तो दोस्तों ऐसी अर्थ विवस्था जिसमें आयात निर्यात का ब्यापार न हो अर्थात आयात निर्यात बंद हो तो दोस्तों ऐसी अर्थ विवस्था को बंद अर्थ विवस्था अर्थात क्लोज्ड एकोनॉमी के भी नाम से जा गया था अगले प्रश्कित्र बढ़ते हैं दोस्तों भारत सरकार ने अपनी पहली लगु छेत्र और द्योगिक नेती की घोशड़ा कब किये थी तो दोस्तों भारत सरकार ने अपनी पहली लगु छेत्र और द्योगिक नेती की घोशड़ा 6 अगस्त 1991 को किया था बिस्तु जन संख्या दिवस किस दिन मनाया जाता है तो दोस्तों बिस्तु जन संख्या दिवस 11 जुलाई को मनाया जाता है गरीबी हटाना तथा आत्म निर्भरता की प्राप्ति किस पंचवर्सी ओजना का प्रमुख लक्ष था दोस्तों गरीबी हटाना तो था आत्मी निर्भरता की प्राप्ति करना दोस्तों यह पांचमी पंचवर्सी योजना का प्रमुखलक्ष था या फिर उद्देश था नेक्स्ट क्यूस्टन दोस्तों आप लों के लिए राश्टी सुरच्छा कोस के अस्थापना कप की गई थ था बेकान 98 क्या है तो दोस्तों यह बैंक अर्थ सास्त्रियों का एक सम्मेलन है यूनिट ट्रस्ट आफ इंडिया का प्रमुख उद्देश क्या है तो दोस्तों यूनिट ट्रस्ट आफ इंडिया का प्रमुख उद्देश छोटी-छोटी बचतों को प्रसाहित करने से है अंतर राश्ट्री मुद्राकोस की सम्मेलन की देन है, अगला प्रश्णे मित्रो, सुन्य आधारित बजट से क्याताद पर होता है, तो दोस्तों बिल्कुल नए सीरे से बजट को तयार करना सुन्य आधारित बजट कहला ता है. आगे बढ़ते मित्रों काम के बदले अनाज कारिकरम की किस पंच वर्षी योजना में प्रयारम किया गया था उपभोकता दिवस किस तारिक को मनाया जाता है तो दोस्तों उपभोकता दिवस प्रतेक 15 मार्च को मनाया जाता है भारत में अफिम का सरवाधी कुतपादन किशराज में होता है तो दोस्तों भारत में अफिम का सरवाधी कुतपादन मध्यपरदेश में होता है आगे बढ़ते हैं दोस्तों मुद्रा अवमुल्यन का आयात निर्यात पर क्या प्रभाव पढ़ता है तो दोस्तों मुद्रा अ अधिगम अधिमान सिध्धान्द को किन्स महोदय ने प्रतिपादित किया था अगला प्रश्न है आप लोगों के लिए ICICI की अस्थापना कब हुई तो दोस्तों ICICI की अस्थापना 1955 में हुआ था जीवन बीमा का राष्टी करन कब हुआ तो दोस्तों जीवन बीमा का राष्टी करन 1956 में हुआ Reserve Bank of India की अस्थापना किस वर्स हुई तो दोस्तों Reserve Bank of India के अस्थापना 1 जुलाई 1935 को हुई थी Board for Industrial and Financial Reconstruction की अस्थापना कब हुई थी तो दोस्तों Board for Industrial and Financial Reconstruction अर्थाद BIFR की अस्थापना 1987 में हुई थी स्वतंतर भारत का प्रथम आम बजट जो की दोस्तों 1947 में प्रस्तुत किया गया था वो प्रस्तुत करने वाले बित्मंत्री कौन थे दोस्तों स्वतंतर भारत का प्रथम आम बजट प्रस्तुत करने वाले बित्मंत्री आर्के 60 मुकम सेट्टी थे आगे बढ़ते हैं दोस्तों उदार मुद्रा अर्थाद सौफ्ट करेंसी क्या होती है भारत में बेरोजगारी का मुख्य शोरूप क्या है तो दोस्तों भारत में बेरोजगारी का मुख्य शोरूप सररशनात्मक बेरोजगारी है जी एट संगठन में समलित आठमा देश कौन सा है तो दोस्तों जी एट संगठन में समलित आठमा देश रूस है आगे बढ़ते हैं मित्रों राष्ट्री योजना समिती अर्थात नैशनल प्लाणिंग कमिटी की अस्थापना कब हुई थी और इसके अध्यच कौन नियुक्त वे तो दोस्तों राष्ट्री योजना समिती की अस्थापना 1929 में हुई थी और दोस्तों इसके अध्यच जवा नेहरू थे नेक्स्ट क्यूस्चन है अप लोग के लिए राश्ट्री एक्वेटी निधी स्कीम अर्थाथ नैशनल एक्वेटी फॉन्ड इसकीम का संचालन किसके द्वारा किया जाता है तो दोस्तों केंदरी मुल्य वर्धित कर प्राली सेनवेट का लवाती है नेक्स्ट क्यूशन मित्रों आप लों के लिए भारत में श्वेत क्रांती का प्रथम चरण अर्थात Operation Flood First का प्रारम किया गया था दोस्तों भारत में श्वेत क्रांती का प्रथम चरण 1970 में प्रारम किया गया था किस वर्ष आंधरा बैंक, को आपरेटिव बैंक, न्यू बैंक आफ इंडिया, ओरियंटल बैंक आफ कामर्स, पंजाब एंड सिंध बैंक और विजया बैंक का राश्ट्री करण हुआ तो दोस्तों इन सभी बैंकों का राश्ट्री करण 15 अपरेल 1980 को हुआ था स्रम बिभाजन बाजार के आकार के द्वारा शमिती होती है, यह कथन किस अर्शास्त्री का है तो दोस्तों स्रम विभाजन बाजार के आकार के द्वारा सीमित होती है तो दोस्तों यह कथन एडम इसमित का है Next Question है मित्रों बिश बैंक ने भारत को सामनत किस अवधी की योजनाओं के लिए रिड़ उपलब्द कराया है तो दोस्तों यूनित ट्रस्ट आफ इंडिया की स्थापना 1964 में हुई थी Reserve Bank of India का राष्टी करण किस वर्ष हुआ तो दोस्तों Reserve Bank of India का राष्टी करण 1949 में हुआ था किस पन्च वर्षी योजना में आत्म निर्भरता का लक्ष रखा गया दोस्तों चौथी पंचवर्थी योजना में आत्म निर्भरता का लक्ष रखा गया था किस पंचवर्थी योजना को पूरी होने से एक वर्ष पूरी ही समाप्त कर दिया गया था समन्नमित ग्रामिड विकास योजना किस वर्स प्रार्यम की गई थी दुस्तों समन्मित ग्रामिड विकास योजना वर्स 1978-89 में प्रार्यम की गई थी नेक्स्ट क्यूश्चन है आप लोगों के लिए जब कुल राजस्व के समान ही कुल लागत होती है तब उस इस्तिती को क्या कहा जाता है तो दोस्तों जब कुल राजस्व के समान ही कुल लागत होती है तब दोस्तों उस इस्तिती को शंतुलन अस्तरबिंद अर्थात ब्रेक event point के नाम से चाना जाता है डॉलेक्स किस stock exchange का share switch kank है तो दोस्तों डॉलेक्स मुंबई stock exchange का share switch kank है पस्षिम बंगाल की राजधानी कलकत्ता का नया नाम बंगाली रुपांत रण करके क्या स्युकार किया गया है तो दोस्तों बंगाली पश्रिम बंगाल की राजधानी कलकत्ता का नया नाम दोस्तों बंगाली रुपांतरण कर गया थात परिवर्थित करके दोस्तों उसका नाम कोलकाता रख दिया गया है भारती और द्योगिक बित निगम अर्थात IFCI की अस्थापना कब की गई थी तो दोस्तों भारती और द्योगिक बित निगम की अस्थापना वर्ष 1949 में की गई थी प्रथम बित आयोक का गठन कब किया गया था तो दोस्तों प्रथम बित आयोक का गठन 1951 में किया गया था सार्वजनिक छेत्र क्या कहलाता है तो दोस्तों देश के आर्थिक क्रिया कलाप का वह भाग जो सरकार के कार छेत्र में आता है उसे दोस्तों सार्वजनिक छेत्र के नाम से जाना जाता है अगले प्रशच की तرف बढ़ते है दोस्तों, भारत में औध्योगी मूल्स रिजन किस राचिम में सरवाधिक है तो दोस्तों भारत में औध्योगी मूल्स रिजन सरवाधिक महाराष्ट में है भारत की किस पंचवर्शी योजना में तीवर अध्योगी करण पर सरप्रथम बल दिया गया था अरथार जोड दिया गया था भारत का अनने आर्थिक छेत्र अर्थात exclusive economic zone कितने वर किलोमेटर तक विस्त्रित है तो दोस्तों भारत का अनने आर्थिक छेत्र है भारत के समुतर से 200 नौटिकल मेल तक कुल दोस्तों यह माना गया है और दोस्तों कुल 24 लाख वर किलोमीटर तक भारत का एकोनॉमिक एक्सक्लेजिव जोन है अर्थात भारत का अनन्य आर्थिक छेत्र है आगे बढ़ते मित्रों चतुर्थ पंचवर्सी योजना कप्रारम की गई थी तो दोस्तों चौथी पंचवर्सी योजना एक कप्रेल उन्निश्व उननिश्व उननत्तर को प्रारम किया गया था नवी पंचवर्स योजना की समापती कब हुई तो दोस्तों नवी पंचवर्स योजना की समापती 31 March 2002 को हुआ था नियापूर्ण बितरण और समानता के साथ विकास अर्थात growth with equity and distributed justice किस पंचवर्शी योजना का मुख्य उद्दिश था तो दोस्तों नियापूर्ण बितरण और समानता के साथ विकास दोस्तों यह नवी पंचवर्शी योजना का मुख्य लक्ष था नेक्स्ट प्रशने दोस्तों आप लोगों के लिए राश्ट्री विकास परिशत अर्थात ndc का गठन कब किया गया था तो दोस्तों राश्ट्री विकास परिशत का गठन 6 अगस्त 1922 को किया गया था बिश्व का सबसे बड़ी अनुसंधान परड़ाली किस देश की है तो दोस्तों बिश्व की सबसे बड़ी अनुसंधान परड़ाली भारत की है भारत का पहला नीगमित अर्थात कार्पोरडाईज बंदरगा कौन सा है तो दोस्तों भारत का पहला नीगमित बंदरगा एन था है अगला प्रशने दोस्तों अपनों के लिए भारत में बित आयोग के गठन का प्रावधान समिधान के किस अनुच्छेद में है तो दोस्तों भारत में बित आयोग के गठन का प्रावधान समिधान के 280 में अनुच्छेद में है द्वीप विकास प्राधिकरण अर्थात आइलेंड डेवलप्मेंट अथार्टी का अध्यच कौन होता है तो दोस्तों द्वीप विकास प्राधिकरण का अध्यच प्रधानमंतरी होता है भारत में हरित क्रांति किस मामले में सरवाधिक सफल रही ह दोस्तों भारत में हरित क्रांती ग्यहूं और चावल के उत्पादन में सरवाधिक सफल रही है अवमोल्यंकन सब्द का क्या अर्थ है दोस्तों अन्यमुद्रा की तुल्ना में श्वदेशी मुद्रा के मुल्ल को घटाना ain ओमोल्यन होता है आगे बढ़ते हैं दोस्तों भारती स्टेट बैंक ने किस नाम से बिदेशी मुद्रा प्राप्त करने की योजना जारी की थी तो दोस्तों भारती स्टेट बैंक ने इंडिया मिलेनियम डिपॉजिट योजना के तहट बिदेशी मुद्रा प्राप्त करने की योजना जारी की थी सरकार द्वारा लागू किये जाने वाले नौन सीपर्स योजना का संबंद किस से है तो दोस्तों सरकार द्वारा लागू किये जाने वाले नौन सीपर्स योजना का संबंद निर्यातित माल से है भारती रिजर्बैंग का लेखा वर्स कौन सा है तो दोस्तों भारती सभ्uchar प्रतेक हर सरकारी तोर पर किसके द्वारा प्रेकाशित किया जाता है मैं सहकारी बैंगों का गठन वाला है सहकारी गठन तीन बैंक तो दोस्तों इसे क्या कहा जाता है तो दोस्तों बैंकों को अपने रोकर सेस्ट तथा कुल परिशंपती की मद्द एक निश्चित अनपाथ रखना पड़ता है तो दोस्तों इसे सामविधिक तरलता अनपाथ अर्थात SLR के नाम से भी जाना जाता है भारत में मुद्रा इस्पिती किसके द्वारा मापी जाती है तो दोस्तों भारत में मुद्रा इस्पिती ठोक मुल्य सूच कांग द्वारा मापी जाती है स्रेष्ट बाजार का क्या अर्थ है तो दोस्तों सरकारी प्रतिभूतियों का बाजार ही स्रेष्ट बाजार होता है भारत के संचित कोस के धन की निकासी किसकी अनुमती से ही संभव है तो दोस्तों भारत के संचित कोस से धन निकासी की अनुमती संसत की अनुमती होनी चाहिए अर्था दोस्तों बिना संसत की अनुमती से भारत की संचित कोस से धन को नहीं निकाला जा सकता है भविस्ट में उत्पन होने वाली संदिग्ध कमी या अभाव का सामना करने के लिए बनाए गए किसी वस्त के भंडार को क्या कहा जाता है तो दोस्तों भारत में भविस में उत्पन होने वाली संदिख्ध कमी या अभाव का सामना करने के लिए बनाये गए किसी वस्तु के भंडार को दोस्तों बफर इस्टाक के नाम से जाना जाता है अर्थाथ उसे बफर इस्टाक कहते हैं भारत में नियोजित आर्थिक विकास की प्रक्रिया का प्रारम की गई थी तो दोस्तों भारत में नियोजित आर्थिक विकास की प्रक्रिया को वर्ष 1951 में प्रारम किया गया था भारत के आकश्मिक कोस अर्थात काउंटीजेंसी फांड आफ इंडिया में से धन की निकासी किसकी अनुमती से की जाती है तो दोस्तों भारत के आकश्मिक कोस में से धन की निकासी राष्टपती की अनुमती से की जाती है भारत की सबसे बड़ी ट्रेड यूनियन कौंसी है तो दोस्तों भारत की सबसे बड़ी ट्रेड यूनियन इंटक है सारवजनिक छेतर के बैंकों में कौंसा बैंक सबसे बड़ा है तो दोस्तों सारवजनिक छेतर के बैंकों में दोस्तों सबसे बड़ा बैंक भारती स्टेट बैंक अर्थात SBI है आगे बढ़ते हैं दोस्तों अंतरराष्टी ब्यापार का प्रहरी किसे कहा जाता है तो दोस्तों अंतरराष्टी ब्यापार का प्रहरी अंतरराष्टी मुद्रा कोस अर्थात IMF को कहा जाता है भारती बैंक को की भी दोस्तों में साखाये किस डेश में सर्वाधिक गया था दोस्तों भारति बैंक कि लाके में एंक्तों इंस्त overlade कुछेन ना निसे सब्सक्राइबार जियोगे टा में तो दो스, विश वेयापार संगठन अर्था WTO, 1 जन्वरी 1995 को अस्तित में आया था, आगे बढ़ते हैं दोस्तों, गरीबी हटाओ और नयाय के सांथ समरिधी के नारे कब दिये गए, दोस्तों गरीबी हटाओ और नयाय के सांथ समरिधी के नारे, दोस्तों 1970 के दसक की प्रारम में दिये गए थे क्रमस आत्म निर्भरता की प्राप्ति यह उद्देश किस पंच वर्षी ओजना के मुख्य उद्देशों में था तो दोस्तों आत्म निर्भरता की प्राप्ति यह उद्देश दोस्तों चौथी पंचवर्थी ओजना के मुख्य उद्द्यशों में से एक था अगला प्रश्ने आप लोगों के लिए भारत में केंद्री बैंक के कारी किसके द्वारा किया जाते हैं तो दोस्तों भारत में केंद्री बैंक के कारी को भारती रिजर्बैंक के द्वारा किया जाता है अर्थाज उसे बैंकदर कहते हैं प्रत्यक्ष कर अर्थार डिरेक्ट टेक्स क्या होता है तो दोस्तों वह कर जो जिस पर व्यक्ति पर लगाया जाता है वह उसका भुक्तान करता है उसे दोस्तों प्रत्यक्ष कर कहते हैं हिंदू विकासदर की आउधाना किस प्रसिद अर्शास्ती ने दिया था दोस्तों हिंदू विकासदर की आउधाना को सरप्रथम दोस्तों प्रफेसर राज कृष्णा ने दिया था इफको क्या है तो दोस्तों इफको भारती कृषक उर्वरक सहकारी संस्था है ठीक है दोस् स्वतंत्र भारत में मुद्रा का अवमुल्ययन सरुद्षं में 1940 में किया गया था राजा चलाया समीती की सिफार से संबन दिती तो दोस्तों राजा चलाया समीती की सिफार से प्रत्यक्ष वपरोक्ष कर सरचना से संबन दिती आगे बढ़ते हैं दोस्तों किसी ब्यक्तिकी मृत्तिव के उपरांत उसकी संपत्ति के हस्तानांतरण के समय लगाये जाने वाले कर को क्या कहा जाता है तो दोस्तों किसी ब्यक्तिकी मृत्तिव के उपरांत उसकी संपत्ति के हस्तानांतरण के समय लगाये जाने वाले कर को estate duty के नाम से जाना जाता है ठीक है दोस्तों next question है आप लोग के लिए stock exchange में जो ब्यक्ति share की कीमत गिरने की आसा कर शौदे कर भविस में देने का वाइदा कर बेचते हैं तो वो क्या कहलाते हैं दोस्तों उसे मंदड़िया अर्थाथ बीयर्स के नाम से जाना जाता है stock exchange में वे वेक्ति जो share की कीमत बढ़ाना चाहते हैं तो वे क्या कहलाते हैं तो दोस्तों वे बुल्स अर्थाथ तेजड़िया के नाम से जाने जाते हैं next question है आप लोग के लिए अंतरराश्टी बाजार में जिस मुद्रा की आपउर्ती मांग के पेक्षा कम होती है तो दोस्तों इस प्रकार की मुद्रा को hard currency कहा जाता है मेरिनों उन उतपादन की दिष्ट से सबसे महतूर मानी जाती है और दोस्तों यह भेण की एक नश्ल होती है सीड़ों किस से समबन दीत है तो दोस्तों सीडों का संबंद लगू उद्योगों से होता है भारत में सबसे महत्पूर लगू उद्योगी काईयां किसे संबंदित है तो दोस्तों भारत में सबसे महत्पूर लगू उद्योगी काईयां हत करगा से संबंदित है बैंक दर क्या होता है तो दोस्तों जिस पर भारती रिज़र्बैंक वारिजिक बैंक को गुधार देता है वही बैंक दर होता है आगे बढ़ते हैं मित्रों किसी राष्ट में विकास हो रहा है अथ्वा नहीं इस तत्थ के अन्वेशन का प्यारमिग अस्त्र क्या है तो दोस्तों सकल घरेली उत्पाद अर्थाथ GDP की सम्रिध्धी दर तोस्तों आगे बढ़ते हैं मित्रों मानो विकास सुचकांग अर्थाथ HDI प्रतिवर्स किसके द्वारा तयार किया जाता है श्वतंदर्ता के पश्षात पहले तीस वर्सों में राश्ट्री आय की सम्रिध्धी की चक्र विध्धी दर मात्र 3.4 प्रतिवर्स रही प्रसिद और सास्त्री राज कृष्ण ने इसका क्या नाम दिया था तो दोस्तों इसका नाम इन्होंने विकास की हिंदू विध्धी द दिया था नेक्स क्यूस्टन है भारत के लिए नियोजित अर्थ बिवस्था नामक पुष्टक किस ने लिखा था तो दोस्तों भारत के लिए नियोजित अर्थ बिवस्था नामक पुष्टक को सर एम विश्वे सुरहया ने लिखा था आगे बढ़ते हैं दोस्तों किश औ अध्योगीक नीती प्रस्ताव को भारत का आर्थिक समिधान भी कहते हैं तो दोस्तों अध्योगीक नीती 1956 को भारत का आर्थिक समिधान भी कहते हैं किसी देश का जीवन अस्तर प्रमुक्तक किसे जाना जाता है तो दोस्तों प्रतिव्यक्ति राश्ट्री आई के द्वारा किसी देश के जीवन अस्तर को जाना जाता है आगे बढ़ते हैं दोस्तों क्राइशिल किसका संचित रूप है तो दोस्तों ग्रेडिट रेटिंग इनफॉर्मेशन सरफिसेस और इंडिया लिमिटेड दोस्तों यह क्राइशिल का फुल फार्म होता है आगे बढ़ते हैं दोस्तों भारत में केंदरी सरकार की आई के श्रोतों को समिधान की आई के श्रोतों को समिधान की साथवी अनसूची में उल्लेखित किया गया है भारत की संचित निधी से होने वाले व्याय और भारती व्यायों के लिए संसदी मजदूरी मंजूरी किस विदहयक के माद्यम से प्राप्त की जाती है तो दोस्तों भारत की संचित निधी से होने वाले व्याय और भारीत व्यायों के लिए संसदी मंजूरी विनियोग विदह प्राप्त की जाती है आगे बढ़ते हैं दोस्तों उन्निस सो पच्पन में इंपीरियल बैंक का राश्ट्री करण कर करके स्थापना की गई थी वी निर्मित वस्तूओं में सरवाधिक आये रत्नियों आभूशर से प्राप्त होता है अंतर राष्टी पुनर निर्माड यों विकास बैंग को किस अने नाम से जाना जाता है तो दोस्तों अंतर राष्टी पुनर निर्माड यों विकास बैंग को विस बैंग अर्थात वर्ल्ड बैंग के नाम से भी जाना जाता है भारत में बचत का अधिकांस भाग किस छेतर स से प्राप्त होता है भारती बैग्यानिक माप विग्यान संस्थान कहां स्थापित किया गया है तो दोस्तों भारती बैग्यानिक माप विग्यान संस्थान राची में अस्थापित किया गया है राची दोस्तों जो कि जारकन पड़ता है ग्रामिड विकास के लगभग सभी कारिक्रमों को नवी पंचवर्थी योजना में किसी योजना में समाहित कर दिया गया तो दोस्तों ग्रामिड विकास के लगभग सभी कारिक्रमों को नवी प वागार्द में विदेशी मुद्रा कोष पन्य अंतरण रिजवर्बैंक आफ इंडिया का होता है कि भूंक दर किस नीती से संबंदी था थो दोस्तों बैंक दर का संबंध मौद्रिक नीती से होता है next question है conquer rail परियोजना किस वर्ष आरम की गई थी तो दोस्तों conquer rail परियोजना को 1990 में सुरू किया गया था किसी एक लेखा वर्ष में देश की अर्थ विवस्था में उत्पादिस सभी अंतिम वस्तुओं वह सेवाओं का बाजार कीमत पर क्या मुल्य क्या कहलाता है तो दोस्तों किसी एक लेखा वर्ष में देश की अर्थ विवस्था में उत्पादिस सभी अंतिम वस्तुओं एवन सेवाओं का बाजार कीमत पर मुल्य दोस्तों सकल राष्ट्री आय कहलाता है आगे बढ़ते हैं दोस्तों पूजी निर्मार के तीन चरण कौन कौन से हैं तो दोस्तों पूजी निर्मार के तीन चरण होते हैं जिन में दोस्तों बच्चत का स्रीजन, बच्चतों का संगठन और वास्तिविक निवेस होता है भारत में ग्रामीर्ड साख सुलब करने वाले संस्था कौन सी है तो दोस्तों भारत में ग्रामीर्ड साख सुलब करने वाले संस्था दोस्तों नाबार्ड है भारती आयात की सबसे बड़ी मद क्या है तो दोस्तों भारती आयात की सबसे बड़ी मद अर्थात पेट्रोलियम तेलियम लुब्रिकेंट है आगे बढ़ते मित्रों अंतर राश्टी ब्यापार का निर्पेक्ष लागत लाब सिद्धान किस ने विक्सित किया था अगला प्रश्ने आपलों के लिए भारती रिजर्ब बैंक को लाइसेंस प्रदान करने से लेकर उसके समापन तक के लिए अधिकार किस वी नियम द्वारा प्रदान किये गये हैं पंचवर्जी यूजणाओ को अनमोदित करने वाली सर्मोजशं था कौन सी था राश्ट्री विकास परिश्यद होती है अगले प्रश की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों राश्ट्री उपभोक्ता विवाद निवारण आयोक का मुख्याले कहा है तो दोस्तों राश्ट्री उपभोक्ता विवाद निवारण आयोक का मुख्याले दिल्ली में है उत्तर प्रदेश का निर्यात प्रसंकरण के अंदर कह भारत में जन्संक्या ब्रिद्धी के संदर में महान विभाजक वर्ष कौन सा था तो दोस्तों भारत में जन्संक्या ब्रिद्धी के संदर में महान विभाजक वर्ष और था यह आफ ग्रेट डिवाइड दोस्तों वर्ष 1921 था नेक्स्ट क्यूस्टन मित्रों भारत की किस पंचवर्षी योजना में तिव्र ओध्योगी करण पर सर्वर्थम बल दिया गया था ग्रामिड विकास की लगभग सभी कारक्रमों को नवी पंचवर्षी योजना में किस योजना में समाहित कर दिया गया तो दोस्तों ग्रामेड विकास के लगभग सभी कारक्रमों को 95 योजना में स्वन जयनती ग्राम स्वराज योजना में सामिल कर दिया गया था आगे बढ़ते हैं दोस्तों, चक्री बेरोजगारी से क्यातात्वर है? तो दोस्तों ब्यापार चक्रों के कारण उत्तपन हुई बेरोजगारी को चक्री बेरोजगारी कहा जाता है। भारत की अर्थ बिवस्था को सबसे अच्छे ढंग से किन सब्दों में ब्यक्त किया जा सकता है तो दोस्तों भारत की अर्थ बिवस्था को सबसे अच्छे ढंग से दोस्तों मिस्रित अर्थ बिवस्था के माध्यम से ब्यक्त किया जा सकता है अर्था दोस्तों भारती जो अ नेक्स्क्यूप्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् होजिंग का क्या अर्थ है तो दोस्तों अंतर राश्टी व्यापार में होजिंग का अर्थ विदेशी विनी में जोखिम से बचाओ करने से होता है भारती बाजारों में पीटर इंगलेंड ब्रांड नाम से क्या उपलब्द है तो दोस्तों भारती बाजारों में पीटर रूगनगता की समस्या के समाधान का उत्तरदाइत्व और द्योगिक यों वित्ति पुनल निर्माड उद्योग सोरी दोस्तों बोड बी आई एफर को सौंपा गिया है नेक्स्ट क्यूश्टन है दोस्तों आपनों के लिए महल नोबिस अथवा नेहरू महल नोबिश कूट निती पर भारत की किश्पंच वर्ची उजिना का प्रारूप अधारित है दोस्तों यह भारत के दिति पश वर्ची उजिना अधारित है अद्रिस बिरोजगार अर्थार डिसगाइश्ट अनिम्प्लॉयड ब्यक्तियों की सीमांत उत्पादत्ता प्राया कैसी होती है दोस्तों अद्रिस बिरोजगार ब्यक्तियों की सीमांत उत्पादत्ता दोस्तों प्राया सुन अथवा रिडात्मक होती है नेक्स्ट प्रेश्ण की तरप बढ़ते हैं, जब सीमानत आगम सुन्ने होता है, तो मांग की लोच इकाई के बरावर होती है डास कैपिटल के लेखा कौन है तो दोस्तों दास कैपिटल के लेखा काल्स मार्क्स है आगे बढ़ते हैं दोस्तों भारत की दूसरी पंचवर्षी ओजना का विकास किस रणनीती पर आधारित है तो दोस्तों भारत की दूसरी पंचवर्षी ओजना का विकास महाल नोविस रणनीती पर आधारित है सात्वी पंच वर्षी योजना के अंतरगत सार्वयनिक छेत्र के किस छेत्र को सरवच वरियता प्रदान की गई थी ठीक है दोस्तों इस परकार से हम लोगों ने भारती अर्थ विवस्ता से समंधित 1000 से भी अधिक वन लाइनर जी के के प्रश्णों के सीरीज के फर्स्ट पार्ट को अध्यन कर लिया है तो दोस्तों यह आप लोगों को वीडियो कैसा लगा आप लोगों इसके बारे में कहीं कहीं परिछाओं में बार-बार पूछे गए हैं और फी दोस्तों आगे पूछे जाने की पूरी संभावना है तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही तब तक के लिए जय हिन जय भारत